सर्दियों में जब लगे वाट्रोब को अपडेट है करना, तक बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्स्प्लोर है करना, बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान हाल ही के कुछ वर्षों में भारत से क्रिशी और प्रोसेस्ट फूड प्रोडक्ट्स के निर्यात में काफी तेजी आई है हर साल आखडा बढ़ता ही जा रहा है इस बार भी इस छेतर से एक्सपोर्ट में अच्छे प्रदशन की उमीद है जबकि चावल का निर्यात इस साल रिकॉर्डस तर पर पहुँच सकता है बाजार विशेशग्यों को उमीद है कि वित वर्ष के अंत तक भारत इस बार लगबग 200 लाग टन चावल एक्सपोर्ट करने में सफल रहेगा वित वर्ष 2021-22 के पहले साथ महीनों में एक्सपोर्ट में 33 परतीशत की दमदार बढ़ोती दर्ज हुई है वित वर्ष 2021 के पहले साथ महीने यानी अप्रेल से अक्टूबर के बीच 8.91 मिलियन टन के मुकावले इस साल समान अवदी में 11.79 मिलियन टन का एक्सपोर्ट हो चुका है विशेशग्यों का क्याना है कि नवंबर और दिसंबर में भी शांदार आक्रे सामने आए है अगर ये सिलसिला बरकरार रहा तो भारत पिछले साल के अपने रिकॉर्ड को और बहतर कर सकता है बीते साल भारत ने करीब 18.000.000 टन चावल का एक्सपोर्ट किया था जो की अपनाक में एक रिकॉर्ड है पहले साथ महीने के नतीजे और एक्सपोर्ट में बढ़ोतरी बरकरार रहने के कारण उमीद है कि इस बार चावल निर्यात का आकड़ा 20.000.000 यानि की 200.000.000 तन के आसपास पहुँच सकता है जो भारत के लिए एक नया रिकॉर्ड होगा डीते साल कुल 17.7.2 मिलियन टन चावल का भारत ने अन्य देशों में निर्यात किया था गैर बास्मती चावल के एक्सपोर्ट में बढ़ोतरी ने भारत से चावल निर्यात के लिए नए अफसर दिये हैं एक रिपोर्ट के मताविक क्रिशी और प्रसंस्क्रित खादे उत्पादों में गैर बास्मती चावल निर्यात होने वाले शीर्ष उत्पादों की सूची में सबसे टॉप पर रहा 2020-21 में जो तीन शीच उत्पात निर्याद किये गई हैं उनमें गैर बास्मती चावल का हिस्सा 23.22 फीजदी रहा है जबकि बास्मती चावल का हिस्सा 19.44 फीजदी गैर बास्मती चावल का निर्याद 2020-21 में 35,477 करोड रुपे था जिसमें बास्मती चावल का निर्याद 29,850 करोड रुपे के साथ दूसरे स्थान पर था बेनिन, नेपाल, बांगलादेश, सेनेगल और टोगो 2021 में भारत से गैर बास्मती चावल के शीर्ष आया तक थे आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चावी, खुशियों की अपनी दुकान झाल